आज से बारह बरस पहले की बात है। मेरी फ़िल्म चार दिल चार चार राहें की शूटिंग का पहला दिन था। बारिश मूसलाधार हो रही थी। पिछले बारह घंटे से लगातार बारिश हो रही थी। रात भर में एक पल के लिए भी झड़ी बंद नहीं हुई थी। मेरा उसूल है कि जिस दिन शूटिंग हो, सुबह सवेरे ही स्टूडियो पहुँच जाता हूँ। उस दिन भी मैं किसी न किसी तरह मॉडर्न स्टूडियो तक पहुँच गया। सड़कें पानी में डूबी हुई थीं। टैक्सी सड़क पर ऐसे चल रही थी जैसे नदी में नाव चलती है। एक बार इंजन में पानी चला गया और टैक्सी रुक गई। किसी न किसी तरह ड्राइवर ने इंजन फिर चालू किया और स्टूडियो के दरवाजे तक पहुँचा दिया, मगर अंदर जाने से उसने साफ इनकार कर दिया। स्टूडियो के अंदर तो सड़क का नामो निशान भी नहीं था। सारा कंपाउंड एक तालाब बना हुआ था। मैंने पतलून के पायचे घुटने तक चढ़ा लिए, जूते उतार कर हाथ में लिए और पानी में उतर गया। पानी में शराबोर स्टूडियो के अंदर गया तो देखा कि आग जलाकर गीले सेट को सुखाया जा रहा है। उस वक्त तक मेरा कोई असिस्टेंट भी नहीं आया था। सिर्फ मेकअप रूम में पिंडरी जोकर अपनी दुकान लगाए बैठा था। पिंडरी ने कहा, अब्बास साहिब, आज तो आपको शूटिंग कैंसिल करनी पड़ेगी। ऐसी बरसात में कौन हीरोइन अपने घर से बाहर निकलेगी? मैंने कहा, शूटिंग का पहला दिन है, हीरोइन की परीक्षा भी हो जाएगी। पिंडरी ने पूछा, हीरोइन ने कितने बजे आने का कहा था? मैंने जवाब दिया, साढ़े सात बजे, क्योंकि मैंने उसे बता दिया है कि शूटिंग का वक्त साढ़े नौ बजे से है, मगर काला मेकअप करने में दो घंटे लगेंगे। पिंडरी ने अपनी कलाई की घड़ी देखकर कहा, साढ़े सात बज गए। ठीक उस वक्त मूसलाधार पानी गिरने की आवाज़ को चीरता हुआ एक मोटर का हॉर्न सुनाई दिया और एक मोटर पानी में तैरती हुई मेकअप रूम की सीढ़ियों के पास आकर रुक गई, मगर ये सीढ़ियाँ खुद पानी में डूबी हुई थीं।
और अब मोटर से पहले हीरोइन के दो नंगे गोरे गोरे नाजुक से पाँव बाहर निकले, फिर दो हाथ निकले जिनमें वो अपने चप्पल संभाले हुए थी। फिर सफ़ेद साड़ी पहने सर पर एक बड़ा सा तौलिया ओढ़े हुए हीरोइन बाहर आई और बेतकल्लुफ़ पानी से होती हुई अपने मेकअप रूम तक पहुंच गई। आदाब अर्ज़, मुझे देर तो नहीं हुई, उसने कहा और आईने के सामने मेकअप करने बैठ गई। डायलॉग मैंने याद कर लिए हैं, इतने अच्छे लिखे हैं आपने कि याद करने में कोई दिक्कत नहीं हुई, मगर हरियाणा की देहाती चमारन कैसे बोलती है, वो अंदाज़ और वो लबो लहजा आपको सिखाना होगा। ये हीरोइन थी Meena Kumari. लोग कहते हैं कि वो आज इस दुनिया में नहीं है, लोग कहते हैं वो मर गई है। शायद तभी उसकी याद इस शिद्दत के साथ ज़िंदा हो गई है। उस दिन से हमारे नया संसार यूनिट में वो आज तक हीरोइन नंबर वन कहलाती थी और कहलाती रहेगी। चार दिल चार राहें में तीन हीरोइनें थीं, Meena Kumari, निम्मी, कुमकुम। हर एक ने अपनी अपनी कहानी में लाजवाब काम किया था, लेकिन हमारे स्टाफ के सब लोग हीरोइन नंबर वन Meena Kumari को कहते थे। क्यों, ये किसी को मालूम नहीं था, बस कहने लगे थे। शायद इसलिए कि वो किसी तरह से भी हीरोइन नहीं लगती थी। फिल्म स्टारों जैसे भड़कदार कपड़े नहीं पहनती थी। सफ़ेद क्लिप लगी वाइल की साड़ी उसका पसंदीदा लिबास था। फिल्म स्टारों की तरह इठला कर बात नहीं करती थी, फिल्म स्टारों की तरह नखरे नहीं करती थी। डायलॉग घर से याद करके आती थी। आते ही ये नहीं पूछती थी कि आज कौन सा सीन करना है, आपने जो डायलॉग के कागज़ भिजवाए थे वो तो मैं घर में भूल आई हूँ। इस हीरोइन से सब लोग खुश थे, प्रोड्यूसर से लेकर असिस्टेंट, मेकअप मैन और कैमरा कुली तक, क्योंकि वो हर एक से इंसानों की तरह हमदर्दी से बात करती थी। ना डायरेक्टर को डायरेक्शन सिखाती थी, ना कैमरामैन को फोटोग्राफी की शिक्षा देती थी। लेकिन जब शॉट शुरू होता तो वो अपने कैरेक्टर में खो जाती, फिर वो Meena Kumari नहीं रहती थी, वो वो हो जाती थी जो कैरेक्टर उस फिल्म में वो कर रही होती थी। चार दिल चार राहें की कहानी जब मैंने उसे और उसके शौहर और अपने दोस्त कमाल अमरोहवी को सुनाई तो मेरी दिली ख्वाहिश थी कि वो चावली चमारन का कैरेक्टर करे, मगर मैंने कहा आप तीनों लड़कियों में से किसी एक कैरेक्टर को पसंद कर लीजिए, दूसरी हीरोइनों का इंतखाब बाद में होगा। मगर कहानी सुनने के बाद ही उसने फ़ौरन कहा, मैं चावली चमारन का कैरेक्टर करूँगी। कमाल अमरोहवी ने मुस्कुरा कर कहा, कैरेक्टर तो सचमुच वही तुम्हारे काबिल है, मगर शर्त यह है कि जैसे अब्बास साहिब ने अपनी कहानी में लिखा है, काली कलोटी का मेकअप करना होगा। Meena Kumari ने कहा, वो तो करना ही होगा, इसीलिए तो मैंने ये कैरेक्टर अपने लिए चुना है। सो एक दिन ऐसा आया कि शूटिंग हो रही थी कि सेट पर कोई साहिब तशरीफ़ लाए, कहने लगे, सुना है Meena Kumari इस फिल्म की हीरोइन है। मैंने कहा, जी हाँ, आपने ठीक सुना है। खिड़की घड़ी देखकर बोले, ग्यारह बज गए थे, मगर हीरोइन साहिबा अभी तक तशरीफ़ नहीं लाई। क्या Meena Kumari भी दूसरे स्टारों की तरह देर से आती हैं? मैंने किसी कदर अचंभे से उनकी तरफ देखा और पूछा, आप Meena Kumari को पहचानते हैं? क्यों नहीं, दर्जनों फिल्मों में देखा है, फिर ज़िंदगी में भी दो चार बार फिल्मों के सेट पर देख चुका हूँ। मैं मुस्कुरा कर खामोश हो गया। फिर वो बोले, वो कोने में काली कलोटी सी कौन बैठी है? तब मैंने जवाब दिया, जी वो कालू काली कलोटी चावली चमारन है, जो इस फिल्म, इस कहानी का मरकज़ी किरदार है और जो फिल्म की हीरोइन है और जिसे दुनिया Meena Kumari के नाम से जानती है। Meena Kumari और चावली चमारन, एक्ट्रेस और उसका किरदार, इन दोनों में ज़मीन आसमान दिन रात का फ़र्क था। एक गोरी, दूसरी काली, एक लाखों में कमाने वाली और आवाम के हर आवाम की हर दिल अज़ीज़ फिल्म स्टार, और दूसरी उपले ढोने वाली अछूत चमारन। एक जो अपनी गोरी पेशानी की वजह से महजबी कहलाती थी, दूसरी अपनी रंगत के कारण काली कलोटी बैंगन लोटी कहलाती थी। एक पढ़ी लिखी, किताबें पढ़ने वाली, शेर गुनगुनाने वाली, जो ख़ुद गज़ल कहती थी और जो ख़ुद ही तरन्नुम के अंदाज़ में गाती थी, जो शेर कहती थी और बज़ात ख़ुद शेर थी। दूसरी अनपढ़ गंवार अछूत कन्हैया।
क्या Meena Kumari इस अनोखे और मुश्किल किरदार के साथ निबाह कर सकेगी? मुझे तो कोई शुबा नहीं था, मगर मेरे साथियों में से कई ऐसे थे जो डरते थे कि Meena Kumari Meena Kumari रहेगी, चावली न बन सकेगी। मगर पहले दिन ही जब वो अपना काला मेकअप करके फटे पुराने कपड़े और देहाती गहने पहनकर नंगे पाँव झांझन बजाती सेट पर पहुंची तो वो चावली चमारन में तब्दील हो चुकी थी। उस दिन से उसने सेट पर हीरोइन वाली कुर्सी पर बैठना छोड़ दिया। अब वो किसी टूटी हुई खाट या फटी हुई चटाई पर फसकड़ा मारकर ठेठ देहाती अंदाज में बैठती। पहले दिन उससे मिलने कोई साहिब हमारे सेट पर आए और इधर उधर देखकर बिल्कुल उसके सामने खड़े होकर पूछा, क्यों Meena Kumari जी अभी तक नहीं आई? मैंने कहा, आप तो जानते ही हैं कोई हीरोइन वक्त पर नहीं आती। चावली चमारन से बात करना चाहें तो तो वो हाजिर है। और ये सुनकर काली कलोटी चावली हंस पड़ी और भांडा फूट गया। और इस किस्म की गलत फहमियाँ हमारे सेट पर बार बार हुईं। ये तो हर फिल्म स्टार के लिए कहा जाता है कि वो अपने काम में खो जाता है या खो जाती है, लेकिन Meena Kumari किस हद तक अपने किरदार में खो जाती थी, इसकी गवाही मैं मैं दे सकता हूँ। मेरी मेरे यूनिट के सब साथी दे सकते हैं। मई का महीना था, दोपहर की जलती हुई धूप, अंधेरी के पास एक पत्थर की दुकान है, उसके जलते हुए पत्थर, सैकड़ों मज़दूर पत्थर तोड़ने में लगे हुए थे। उनमें हमारे फिल्म आर्टिस्ट भी थे, उनमें एक्स्ट्रा लड़कियां भी थीं जो गर्मी की शिकायत कर रही थीं, बार बार पीने के लिए बर्फ़ का पानी मांग रही थीं, और उन्हीं में Meena Kumari भी थी जो जो मोटर ही से नंगे पांव उतरी थी। मैंने कहा, अभी तो सिर्फ क्लोज़अप लेना है, आप सैंडल पहन लीजिए। Meena Kumari ने कहा, चावली बेचारी के पास सैंडल होते तो पत्थर तोड़ने क्यों आती? मैं लाजवाब हो गया। फिर मैंने पत्थर को हाथ लगाकर देखा, जल रहा था। मैंने अपने जूते और मोज़े उतार दिए, कैमरामैन ने अपने चप्पल उतार दिए, सब असिस्टेंट डायरेक्टर और दूसरे काम करने वाले नंगे पांव हो गए। सारा दिन उस जलती हुई धूप में उन जलते हुए पत्थरों पर चावली चमारन नंगे पांव चलती रही, दौड़ती रही, भारी कुदाल से पत्थर तोड़ती रही। मगर जब लंच की छुट्टी हुई तब भी Meena Kumari ने सैंडल नहीं पहने। शाम होते होते उन नाजुक नंगे पैरों का क्या हाल हुआ वो Meena Kumari ने किसी को नहीं बताया, मगर हमारे पैरों पर कितने छाले पड़ गए, कितने पत, कितने पैर पत्थरों से रगड़ कर छिल गए, लहू लुहान हो गए, वो हम में से सबको आज भी याद है।
सो ये थी फिल्म स्टार Meena Kumari, जिसकी मौत पर सारी फिल्मी दुनिया और लाखों फिल्म देखने वाले आज आंसू बहा रहे हैं। उसे अपने आर्ट से मोहब्बत ही नहीं, इश्क था। ऐसा इश्क जो पागलपन की हद तक बढ़ा हुआ था। यही उसका फ़र्ज़ था और यही आ, उसकी दवा थी। सात बरस हुए लंदन के बहुत बड़े डॉक्टरों ने उसके जिगर का मुआयना करके उसके दोस्तों रिश्तेदारों से कह दिया था कि वो साल भर से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकती, लेकिन वो पाँच छः बरस तक और ज़िंदा रही, मरज़ से लड़ती रही। और जब ना सिर्फ पाकीज़ा मुकम्मल हो गई बल्कि कितनी ही दूसरी फ़िल्में मुकम्मल हो गईं तो उसने मलिकुल मौत के आगे हथियार डाल दिए और सिर्फ चालीस बरस की उम्र में अल्लाह को प्यारी हो गई। काम करने में वो अनथक थी। फिल्म अच्छी हो या बुरी, डायरेक्टर बड़ा हो या छोटा, वो अपना काम मेहनत और मोहब्बत से करती थी। कमज़ोर फिल्मों में अपनी बाकमाल अदाकारी से जान डाल देती थी। सुबह से रात तक, रात से सुबह सवेरे तक लगातार शूटिंग कर सकती थी। ज़ुकाम हो, खांसी हो, बुखार हो, वो इनकार नहीं करती थी। <clears throat> ये सब करने पर भी उसकी अच्छी और यादगार फिल्में गिनी चुनी ही हैं। बात यह है कि फ़िल्म एक ऐसा आर्ट है जिसे बहुत से कलाकार मिलकर जन्म देते हैं। सिर्फ एक आर्टिस्ट फिल्म के फ़न्नी मयार को बुलंद नहीं कर सकता। हमारे यहाँ सौ में से नब्बे फिल्म किस किस्म की होती हैं ये सबको मालूम है और Meena Kumari को भी इसका एहसास था, लेकिन किसी फिल्म में उसे थोड़ा सा भी मौका मिल जाता तो वो उसी में जान लगा देती थी। फिर भी Meena Kumari की सत्तर फिल्मों में से दस बारह फिल्में ही शाहकार का दर्जा रखती हैं, जिनमें उसकी आखिरी फिल्म पाकीज़ा ख़ास तौर पर यादगार रहेगी। इस हस इस रूमानी मिजाज की शायरा के अंदर वो बच्ची छुपी हुई थी जिसे माँ बाप ने Mah Jabeen का नाम दिया था और जिसने कभी बड़ी गरीबी का बचपन बिताया था और जो गुड़िया से खेलना चाहती थी और हिंडोले में बैठना चाहती थी और हंडकुलिया पकाना चाहती थी, शादी करके गोद में बच्चों को खिलाना चाहती थी, लेकिन जिसे घर की इक़्तिसादी मुश्किलात से बचपन की ख्वाहिशों ने मुश्किलात ने बचपन की ख्वाहिशों, उमंगों और आरज़ुओं को खैरबाद कहकर सात बरस की उम्र में फ़िल्म एक्टिंग को अपना ज़रिया मुआश बनाने पर मजबूर कर दिया था। और आज कि वो इस दुनिया में नहीं है तो मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि Meena Kumari उम्र भर उसी Mah Jabeen को तलाश करती रही। वो मासूम बच्ची जो उसके मन के अंधेरे में छुपी बैठी रही और जिस बच्ची के मन में ना जाने कितने सपने, कितनी आरज़ुएँ और कितनी उमंगें छुपी थीं। और शायद Meena Kumari की रूह की बेचैनी और उसकी शायराना बादाखारी, उसकी गम अंगेज़ तल्ख मुस्कुराहट, उसकी अदाकारी में जो गहराई, संजीदगी और ठहराव था, वो सब इसी तलाश की देन थी। मगर आज वो तलाश ख़त्म हो गई है। Meena Kumari और Mah Jabeen मरकर एक हो गई हैं। सिर्फ एक अफसाना बाकी रह गया है और चंद दिलकश अफसुर्दा यादें।